आप लोगों की दूआ से हम लोग भी ठीक हैं and let's hope कि इस मुझीवत से हम लोग जल्दी अब यह तो obvious है कि फिलाल कोविट की वज़ा से नियर फ्यूचर में हमारा कोई भी outstation या long distance trip नहीं लगने वाला है तो मैंने सोचा कि मैं topic के बारे में आप लोगों से discuss करता हूं जिसके बारे में बहुत लोग मुझसे questions पूछते हैं कि how do we manage to drive this long इतनी दूर दूर हम लोग drive क करके जाते हैं वह हम लोग कैसे manage कर पाते हैं या उसके लिए हम लोग क्या क्या प्रिपरेशन करते हैं तो मैं आप लोगों के साथ अज अपना secret share करने जा रहा हूं यह कोई secret नहीं है simple tips and tricks हैं जो कि मैं use करता हूं जब भी हमें कोई long distance trip पर जाना हो तो उससे पहले कुछ simple preparation अब जिन लोग को नहीं पता उन्हें मैं अपना introduction दे दू आप जिन लोग को नहीं पता उन्हें मैं अपना introduction दे दूँ I am Ashish Bhatia and I am a travel enthusiast from Delhi I travel along with my wife Venshika and my son Adiv और एक तरह से कहें तो वह हम लोगों का घर है, एक दूसरा घर है, मैं अपनी जादा तारीफ नहीं करना चाहता, बट मुझे अल्मोस्ट ट्वंटी एस का ड्राइविंग एक्सपिरेंस है, बीस साल से मैं गाड़ी चला रहा हूं, और अप्रोक्सिमेटली साड़े चार पां नौर्थ में जम्मू, लाहोलस्पिती, यां इस इवन ओट साइड इंडिया तू नेपाल, एक दिन में सबसे जादा दिस्टेंस जो मैंने ट्रावल किया है याप्रॉक्सिमेटली 1100 किलोमेटर फ्रॉम डेली टू वदोधरा, और भी यसे कई टृप्स हैं, जिसमें की मैं दिन में 17-18 घंटे ड्राइव किया है जैसे डिली से सांगला डिली से बदरीनात नेपाल एक ही दिन के अंदर अब डेफिनेटली अगर आपने अभी अभी कार चलाना शुरू किया है और या फिर आप रोड ट्रिप्स के लिए एक दम नए हो ज्यादा एक्सपिरेंस नहीं है तो रातो रात कोई चमतकार नहीं होने वाला है और आप एकदम से दिन में 1200 किलोमेटर चलाना शुरू नहीं कर दोगे इट टेक्स एक्सपिरेंस एंद टाइम किया आप उस लेवल पर जाओ माइ इंटेंशन इस तू शेर सम पॉइंट्स जो कि आपकी हेल्प करेंगे तू इजली ड्राइव लॉंग दिस्टेंस बाकी तो प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट धीरे दीरे आपका कैलिबर अपने आप बढ़ जाएगा एक बहुत जरूरी प्रिप्रेशन पॉइंट और शायच जो सबसे ज़ादा निगलेक्ट हो जाता है जब आपने कहीं दू ड्राइव करना हो और आप अगर पॉसिबल हो सके तो उससे एक दो दिन पहले थोड़ा सा रेस्ट कर लो लॉंग ड्राइव बहुत टारिंग होती हैं और अगर आपकी बॉड़ी और माइंड थकी हुई हो तो यह रिस्की होने के साथ साथ एक पनिश्मेंट भी बन जाता है आप इंजॉय करने की जगा सारा रास्ता बच चिड़ चिड़े से रहोगे रेस्ट और स्लीप बहुत ज़रूरी है स्पेशली जिसने ड्राइव जैसे पहले रेस्ट करके आपने अपनी सरविसींग करी उसी तरह से कहीं दूर जाने से पहले कार की प्रॉपर पर सेबुट जरूरी है क्योंकि जब कर continuously बहुत देर तक चलती है तो उसके हर एक पार्ट के उपर बहुत जादा स्ट्रेन आता है बहुत जादा स्ट्रेस आता है ऐसे में अगर कोई breakdown हुआ तो आपका पूरा trip चौपट हो जाएगा तो निकलने से पहले अपनी कार को किसी मेकानिक या सर्विस सेंटर वाले को दिखा दो जो प्रॉपरली चेक करके देख ले कि सब ओके है अपने ब्रेक्स प्रॉपरली प्लान करना बहुत ज़रूरी है कई बार हम कैजुली ये सोच के घर से निकलते हैं कि रोड पर निकल के सोचिंगे कि क्या करना है कहां रुकना है अगर आपकी डेस्टीनेशन दो दिन के ड्राइव पर है जैसे कि 15, 16, 100 km दूर और आपको दो दिन में वह डिस्टेंस ट्रावर करना है लेकिन आपको ये नहीं पता कि पहली रात आपको कहां रुकना है तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है क्योंकि आपने कैजुली प्लैन किया है तो आप कैजुली घर से निकलोगे रास्ते में बार बार रुकोगे फिर शाम होने तक पता चला कि आप अपनी डेस्टनेशन तक ही नहीं पहुँच पाए आपने जो सोच रखा था कि इतनी दूर जाना है वहां तक नहीं पहुँच पाए मतलब टेंशन रात को लेट तक काड़ चलाओगे और दूसरे दिन भी भगाते रहोगे आपकी डेस्टनेशन दो या तीन दिन के दूर डिस्टन्स पे है तो मेक शूर कि जो आपका फर्स दे है उस दिन आप सबसे जादा डिस्टन्स टैवल करो दोनों दिन का डिस्टन्स इकोली स्प्लिट मत करो तो आप पहले दिन जितना ज्यादा गाड़ी चला सको उतना अच्छा है दूसरा दिन आपके लिए उतना रिलाक्स रहेगा उतने अराम से जो है आप शाम तक अपनी डेस्टनेशन तक पहुँच जाओगे यह एक ट्रकी पार्ट है और हो सकता है कि कई लोग मुझसे अग्री ना करें मैं एक मॉर्णिंग परसन हूँ मैं सुबर जल्दी उड़ जाता हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि इस रात के दो से तीन बजे के बीच में ट्राफिक ऑल्मोस जिरो होता है एक साइकलोजिकल साटिसफेक्शन रहती है कि थोड़ी दिर में सन्राइज हो जाएगा और तीसरा यह कि शाम को टाइम रहते मेभी संसेट होने से पहले आप अपनी डेस्टिनेशन पर पहुँच जाओगे अगर आप लेट निकलते हो तो लेट पहुच होगे सारा दिन आपका ट्राफिक और सड़क पर निकल जाएगा प्रिपरेशन का पाँचवा पॉइंट अपने साथ स्नाक्स पानी जूस बेसिक मेडिसिन्स यह सब चीजे प्रॉपरली रख लो एक तो आपको बार-बार रुकना नहीं पड़ेगा दूसरा अगर एकदम से किसी चीज की ज़रुद पड़ जाएगा जैसे की पानी या कोई मेडिसिन और आप किसी सुनसान से स्ट्रेच पे हो तो आपको जाएदा प्रॉबलम नहीं आएगी एक रोड ट्रिप के लिए क्या-क्या चाहिए उस पर मैं अलड़ी एक वीडियो बना चुका हूँ उसका लिंक जो है डाट इस डाउन देस्क्रिप्शन यू किन चेक इड आउट अब ये तो थी ट्रिप शुरू करने से पहले की प्लानिग अब एक्चुल में रोड ट्रिप पे या रोड के ओपर क्या-क्या करना है मैं वो बताता हूँ येस मेरी कार में एक फोन के उपर गूगल मैपस कॉंटिनुसली ओन रहता है थ्रूआट दी एंटायर जर्नी इसके तीन फाइदे हैं एक तो ये पता रहता है कि हम कहां है और डेस्टिनेशन तक कितना टाइम लग जागा और अंजान शहर आता है कोई तो वहां पे जो रा येस ये सुनने में थोड़ा आजीव लगेगा बट बचपन में सुनी होई खरगोश और कच्छुए वाली जो कहानी है वो सच है सबको लगता है कि लॉंग डिस्टेंस मतलब गाड़ी तेज बगाओ बट अगर आपको बहुत दूर जाना है और आप अंदा दून गाड़ फोड़ा रहे ओ लेंज बार बार चेंज कर रहे हो जिग जग कर रहे ओ एक्दम से अग्सलरेटर बबारे हो तो आप जल्दी थक होगे आपकी कार के ओपर ज्यादा स्टें आएगा आपकी माइलेज कम रहेगी और सबसे बड़ी प्रॉबल्म यह है कि यह बहुत ज्यादा रिसकी है, ट्राइटू ड्राइव विदिन अ मॉडरेट स्पीड रेंज, असी से सॉकर बीच में चला होगे, तो ट्रस्ट मी आपका ओर ट्राइवल टाइम जो है, आदे पॉने घंटे से ज्यादा नहीं खिचने वाला, उससे ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, और आप ज 40-60 km कवर कर सकते थे, तो हम लोग एक बार चलने के बाद, कम से कम 3-4 घंटे तक गाड़ी चलाते हैं, रुकते नहीं है, और जब रुकते हैं, तो भी इंशोर की सब काम, जैसे की डीजर डलवाना, खाना, पीना, नेचर स्कॉल, एक ही बार में निपटा लें, ताकि फिर जल्दी रुकना ना पड़े, अनलेस रास्ते में बहुत अच्छी सीनरी हो, और आपको फोटो लेनी हो, रुकने की कोई सेंस नी बनती, ट्रिप के ओपर आप जितना ज्यादा कमफटेबल रोगे, उतना कम थकावट होगी, अराम दैक कपड़े पहनो, चाहे तो एक पिलो लेके अपनी बैक के पीछे आप रख सकते हो, एक लंबड सपोर्ट के लिए, पीठ में भी दर्द कम होगा, अच्छा म्यूजिक, एसी, जितना ज्यादा आपने आपको कमफटेबल रख सकते हो, उतना रखो, सो दैट की थकावट कम से कम हो, और आप ज्यादा इंजॉय कर पाओगे, जब आपको ड्राइव करना हो, तो थोड़ी थोड़ी देर बाद हलका हलका खाओ, थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहो, कहीं रुक के आपने ज्यादा हेवी कुछ खा लिया, तो बस आपको आलास आने लगेगा, और शायद नीन भी आ जाए, विच ब्रिंग्स मी टू माइ लास्ट पॉइंट, तो ये पॉइंट ड्राइवर के लिए अप्लिकेबल है, अगर हलकी सी भी नीन आने लगे, तो हाथ मूँ दो लो, थोड़ा वॉक कर लो, बट किसी भी हाल में गाड़ी चलाते मत रहना, ड्राइव करते होए एक भी जोंका लगया, तो सब खतम, थोड़ा मूँ चलाते रहो, चिप्स खालो, चुइंगम खालो, पानी पीलो, ये अपने को पैसेंजर्स के साथ गप्पे बचा सकती है, तो it is important guys, अगर नीद आ रहे हो, तो गाड़ी मच चलाओ, just take a break, so this is it guys, ये कुछ simple सी बाते थी, जिनका अगर आप ध्यान रखोगे, तो आपका long distance drive जो है, वो बहुत enjoyable बन जाएगा, and you will have a lot of fun, I hope आप लोगो को वीडियो पसंद आया होगा, do give your feedback in the comment section below, and thanks for watching, and I'll see you soon again, तब तक के लिए, keep traveling, keep living, see ya!